समोसा पूरी सच नहीं है आधी सच है समोसे को सबसे पहले दसवी सदी में इरान में बनाया गया था और तब इसका नाम सामसा था जो कि इजिप्ट के पिरामिट से लिया गया था क्योंकि अगर आप समोसे को ध्यान से देखे तो इसका आकार इजिप्ट के पिरामिट से काफी मिलता जुलता है ग्यारवी सदी तक समोसा बाकी सारे अरब के देशों में फैल गया और इसके नाम में भी बदलावा आता गया जैसे स्तानभुसाग, सामभुसाज और संभोसा इसके बाद तेरवी सताबदी में अरब के वैपारियों के द्वारा समोसा भारत में भी आ गया और तब इसे सिर्फ राजा महराजाई खाते थे और भारत में ये एक रॉयल डिस बन चुका था पर जादतर भारतिये समोसे को खा नहीं सकते थे क्योंकि तब समोसा एक नौन वैज डिस था इसके अंदर मतन और कई सारे मसाले थे 14 सदी में उत्तर प्रदेश में समोसे के अंदर मतन के जगा आलू भरा गया और ये सबको पसंद भी आया धिरे धिरे ये पूरे भारत में फैल गया और इसे समोसा का नाम मिला तो इस फैक्ट से आप कह सकते हैं कि वैज समोसे का बनाने का क्रेडिट भारत को जाता है और तब से लेकर आज तक समोसा चला आ रहा है इतने सदियों के बाद भी समोसा तब भी लोगों की पहली पसंद थी और आज भी पहली पसंद बनी हुई है झाल झाल